बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं AsadCooking375। आज रेस्टोरेंट हॉट वाइट सूप बनाएंगे। देख सकते हैं मैंने कौन सी चीज़ें ली। बंद गोभी मैंने ली एक प्याली, गाजर भी ली है एक प्याली से भी कम है, प्याज लिया है आधी प्याली से भी कम है, तीन चार फूल लिए हैं दूसरी गोभी के, फूल वाली गोभी सब्ज़ जो होती है। एक पतीली ने मैंने यखनी चढ़ा दी है। अगर आपके पास यखनी है तो ठीक है, नहीं तो आप चिकन कनौर की दो टिक्कियाँ लें, जितना आपको पानी ज़रूरत है, जितना बनाना चाहते हैं उसको चढ़ा दें। देख सकते हैं मैंने लहसुन लिया, लहसुन को हल्का सा भून कर भून कर मैंने चिकन डाल दिया है। चिकन लंबे रुख से काटिएगा। उसके बाद मैंने तीन से चार सब्ज़ मिर्चें साथ डाल दी। इसको भी दो तीन मिनट भूनेंगे, जैसे चिकन का कलर चेंज होगा, वही जो मैं जिसमें चिकन कनौर की टिक्कियाँ डाली थी वही पानी मैंने ऐड कर दिया। अगर आपके पास यखनी है तो यखनी ऐड कर सकते हैं। अभी जो हमारे पास जितनी भी सब्जियां थी, बंद गोभी हो गई, उसके बाद फूल गोभी हो गई, ये हम डाल देंगे, गाजर भी डाल देंगे, ठीक है। इसको ज़्यादा बैल करने की ज़रूरत नहीं है। मकई के दाने हैं, मैंने दो चम्मच वो डाल दिए टेबल स्पून, ठीक है। आप जितना सूप बना रहे हैं उस हिसाब से डालिए। ब्लैक पेपर जाएगा, वाइट पेपर जाएगा, एक एक चम्मच चाय वाला डाल रहा हूँ। उसके बाद सिरका जाएगा, सोया सॉस जाएगा, ये बाद में डालना चाहते हैं बाद में डालें, साथ भी थोड़ा सा डाल दें जितना आपको चाहिए, जितना पसंद करते हैं ये डाल देंगे। उसके बाद लीमू का रस डालना है, तकरीबन एक टेबल स्पून होना चाहिए बस। इसको बाद जब ये चीज़ें आप डाल देंगे, उसके बाद आपने दो से तीन चम्मच लेने हैं कॉर्न फ्लोर के। कॉर्न फ्लोर लेके इसको आपने गाढ़ा कर लेना है। सब्ज़ प्याज सब्जियों के साथ नहीं डालना, जिस टाइम आप कॉर्न फ्लोर डालेंगे फिर आपने सब्ज़ प्याज डालना है। हमारा जो सूप है वो गाढ़ा हो चुका है। दो मैंने अंडे लिए हैं, कोई जर्दी कोई चीज़ नहीं निकाली। दो अंडों को अच्छी तरह फेंट कर देख सकते हैं। कॉर्न फ्लोर पहले डालना है, बाद में आपने अंडे डाल देने हैं। जब आप अंडे डाल देंगे आपका सूप देख सकते हैं रेडी है। रेस्टोरेंट में जाने को आपको ज़रूरत नहीं है इतनी सर्दी में, घर में इस सूप को बनाएं, एंजॉय करें, बच्चों को खिलाएं, गेस्ट आ जाएं, ख़ुद खाएं। सर्दी काफ़ी है। उम्मीद करता हूँ आज का सूप अच्छा लगा होगा।